उनके नहीं मरे, हमारे नहीं मरे। क्या ये खून खराबा सोल्यूशन है? बंद कर दो ये सारे डिप्लोमेसी, बंद कर दो ये मिठाइयां देनी। मुझे बताओ, क्या उनके नहीं गिरते, क्या हमारे नहीं गिरते? ये पॉलिटिशियन ये नहीं कहता कि वहां कोई पॉलिटिशियन नहीं मरा। प्रधानमंत्री ये नहीं चाहते क्या बेगानी शादी में दीवाना होके नहीं गए थे वो बिना बुलाए जफ्फी डालने?
बिल्कुल चाहते हैं।
priyanka जी के आने से आप देखिए कि वो मल्टीप्लाई नहीं की, उसने एक पॉजिटिव ऊर्जा का संचार कर दिया है।
और इस वक्त हमारे साथ है navjot singh sidhu. सिद्धू जी, सर्दी बहुत है यहाँ पर, लेकिन सियासत की गर्मी जो है वो दिल्ली से ट्रैवल करते हुए मुझे लगता है यहाँ भी पहुंच गई है। क्या बताएंगे?
एक, एक, एक बात बताऊं आपको, ये सर्दी जाने वाली और गर्मी आने वाली, भाजपा जाने वाली और कांग्रेस आने वाली, ये इसी का संकेत तो है जी।
जी। हम्म, कैसे? आपने एक ट्वीट भी किया था, 1 और 1 11 जो है 9 2 11 हो जाएगी।
और भाजपा नौ दो ग्यारह। <laughs> तो वो इसलिए किया था कि भाई की ताकत आप देखिए कितनी बढ़ गई है, और कोई भी अगर आता है तो वो ताकत मल्टीप्लाई करती है।
हाँ,
लेकिन priyanka जी के आने से आप देखिए कि वो मल्टीप्लाई नहीं की, उसने एक पॉजिटिव ऊर्जा का संचार कर दिया है। इलेक्शन माहौल के होते हैं, हर आदमी पुलकित हो गया है, हर्षोल्लास से भर गया है, और वो ऊर्जा है जो आत्मविश्वास जगाती है। देखिए भारतीय जनता पार्टी का,
तो ये चीज़ 2014 में भी तो की जा सकती थी,
देखिए ये निर्णय होते हैं, डिसीजन होता है। लोहा जब गर्म होता है ना, हथौड़ा तब मारा जाता है। समय देखिए, एक बात आप सुन, नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है।
यानी कि उस समय ओवर कॉन्फिडेंट थी कांग्रेस,
देखिए एक बात आप समझ लीजिए कि हर चीज का कोई वक्त होता है। अगर आप कहें कि जब आप क्रिकेट खेलते थे तब पॉलिटिक्स में क्यों नहीं आए, अगर मेरी चाची के मूछें होती तो मैं उसे चाचा ना कहता। ये अगर मगर नहीं होता पॉलिटिक्स में। जब समय आता है, उस समय के ऊपर आपका सबसे बढ़िया विकल्प क्या है, आप उसे सामने लाते हैं। और ये मैं कह रहा हूं, मैं कहता हूं हर तरह के विकल्प, ज्योतिरादित्य सिंधिया जी भी आए हैं, हैं जी, हमारे जैसे छोटे कार्यकर्ता भी आए हैं, हजारों लोग आए हैं, हजारों लोग पॉलिटिक्स में आते हैं और पार्टी का सशक्तिकरण होता है।
यानी कि कांग्रेस विकल्प तो तलाश रही थी ना, इसको तो आप मानेंगे।
लेकिन ये सशक्तिकरण महिला सशक्तिकरण भी हो रहा है। आप ये समझिए कि अगर राहुल भाई ये कहते हैं और सोनिया जी का ये ड्रीम है कि महिलाओं के लिए रिजर्वेशन हो, वो करके दिखाया है। आज पंजाब में 50% अगर कॉरपोरेशन में, और वो लोअर लेवल है और वो जड़ है, जड़ सींचोगे तो पेड़ हरा भरा रहेगा, तना भी रहेगा, पत्ते भी रहेंगे। There can not be any fruit without the root. वो 50% सशक्तिकरण राहुल भाई ने करवाया है, कैप्टन अमरिंदर सिंह के द्वारा करवाया है। हमारे मिनिस्ट्रियों में आज 50% महिलाओं को बराबरी का हिस्सा दिया गया है। महिला बराबर नहीं होती, एक बात आप याद रखना।
आदमी कितना ही बब्बर शेर हो जाए, सवारी दुर्गा करती है। आप समझो इस बात को।
तो आप क्या कहना चाह रहे हैं कि वो जो जी।
मैं ये कहना चाह रहा हूं कि वो प्रमाणित हुआ है कि आज सही तरीके से महिला सशक्तिकरण हो रहा है, चाहे वो बिल की मांग हो, चाहे वो यहां प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट किया गया हो, चाहे priyanka जी जैसा वर्ल्ड का रोल मॉडल जिसको दुनिया देखती है, आकर्षित होती है, जिसमें एक करिश्मा है, एक स्पार्क है, एक मैग्नेटिज्म है, चुंबकीय ताकत है।
यही तो बात कही जा रही है कि priyanka gandhi में विपक्षी ये कह रहे हैं कि उनमें एक आकर्षण जरूर है, खूबसूरत जरूर है, लेकिन उनमें वो अनुभव की कमी है जो कि एक पॉलिटिशियन में होना चाहिए।
ये वो तय करेंगे कि हम तय करेंगे? मुझे लगता है कि हड़बड़ाहट है। वो 56 इंच का सीना जो है ना, वो 26 का हो गया है। और जो 3 इलेक्शन जो हारे हैं, अरे एक इलेक्शन, एक चुनाव हिंदुस्तान की तस्वीर और तकदीर बदल देता है। ये तो तीन तीन ठुके हैं, और जब ये 3 चुनाव हारे हैं और उसके ऊपर सोने के ऊपर सुहागा, अब भाई के साथ बहन भी आके खड़ी हो गई हैं, तो मुझे लगता है कि ये जो लोग कह रहे थे कि 44 आएंगी, ये अभी जो वो हुए हैं, अ, सर्वे हुए हैं, उसमें एक सौ, एक सौ साठ, एक सौ नब्बे बता रहे हैं, तो ये 44 से 190 कैसे आ गई? तो ये उसकी वजह से सिकुड़ रहे हैं।
2014 के बाद तो आप भी इसी तरह के आरोप लगा रहे थे कांग्रेस में।
मेरी बात समझ लीजिए आप, मैंने इनको क्यों छोड़ा, मैंने पदों को क्यों छोड़ा? पहले तो आप ये बताइए मोहतरमा, किसी ने 6 साल की राज्यसभा छोड़ी हो, बताओ, बताओ ना। किसी ने मंत्री पद छोड़े हो, बताओ। किसी को प्लेट में टिकट मिलती हो और कहा जाए कि भैया तुम कुरुक्षेत्र से लड़ ले, 3 लाख से जीतता, कहां से मर्जी ले ले। कभी किसी प्रेसिडेंट ने किसी को कहा होगा कहीं से मर्जी लड़ ले हिंदुस्तान से, लेकिन पंजाब से लड़ना है क्यों? पंजाब से क्यों नहीं? जब आंधियां चलती थी, 3 इलेक्शन navjot sidhu जीता, जहां आपका कभी कोई एमपी 5 साल भी नहीं करके गया, 11 महीने के लिए एक बना था। हाँ, आज क्या ऐसा हो गया कि आंधियों में सिद्धू और रबड़ी खाने का टाइम जब आए, जब आपकी सो कॉल लहर जो हमने बनाई, उसमें सिद्धू सिख कॉन्स्टिट्यूंसी को छोड़ के एक सिख फेस आपके पास, वो बाहर कुरुक्षेत्र में चला जाए।
चलिए करतारपुर कॉरिडोर पे हम आएंगे क्योंकि उसको लेकर के, अ, विवाद भी कई हुए और होते ही रहे हैं।
आइए
इनफैक्ट जब वहाँ पे, अ, शिलान्यास के लिए गए थे उसके बाद भी एक वहाँ से बयान आई कि भाई पाकिस्तान की गुगली में फंस गया भारत, तो उस पर क्या कहेंगे?
एक बात आप समझिए, ये आपकी टीआरपीओ का सवाल नहीं है, मैं कह रहा हूं किसी की भी, ये सवाल 13 करोड़ लोगों के भले का है।
ये हमने तो नहीं कहा था। हम्म।
ये एक बात समझिए, मैं कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं कि एक बात
नहीं, लेकिन इस विश्वास और इस आस्था के साथ आपको दगा नहीं लगता है कि एक विश्वास आस्था के नहीं, नहीं, हम ये अगर मान रहे हैं कि आप भले, अ, ब-, सोच से आप आगे बढ़े, आप लोगों की अच्छाई के लिए, उनकी आस्था और विश्वास के लिए आप आगे बढ़े, बहुत अच्छी बात, लेकिन वहां शिलान्यास के बाद जब आप लोग वहां गए और फिर वापस आए और वहां से प्रचार ये किया जाए कि भाई पाकिस्तान की गुगली में भारत फंस गया, तो इसको आप कहां से जायज ठहराएंगे?
देखिए, मेरी बात सुनो, ये मैं इन चीजों में पड़ना ही नहीं चाहता। मैं ये कहता हूं कि इस चीज को हल्लाशेरी देने से, इस लांगे को खुलवाने से कोई छोटा नहीं होगा।
कुदरत, परमात्मा और धर्म के आगे कोई ईगो नहीं होती, कोई हौमा नहीं।
लेकिन उनकी तो है ना, उनकी तो है ना।
भाई मुझे कहाँ है, मुझे भी बताइए ना, इनकी और उनकी कहाँ है? मैं इस ईगो में पढ़ूं? वो तो कह रहे हैं भैया ये चालीस परसेंट हमने खत्म कर दिया, आप आइए।
हम्म।
ये कहते हैं नहीं जी आप पहले आइए।
तो इस तरह की बयानबाजी का क्या?
तो मुझे नहीं, तो फिर इस इन, इन चीजों में क्या रखा है?
नहीं, लेकिन ये बताइए कि किसी भी देश का कोई हायर ऑफिशियल इस तरह का अगर बयान देता है तो आप कह रहे हैं उसका कोई मायने ही नहीं है, या फिर उसको सीरियसली हम ले ही ना, पाकिस्तान को हम सीरियसली ना लें।
एक बात, मेरी बात, मेरी बात समझिए, मेरी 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 बात आप ये समझिए कि तेरह करोड़ लोग जो कह रहे हैं वो तो आप बोलती नहीं।
नहीं, क्यों नहीं हम कहते?
तेरह करोड़ लोग जो सत्तर साल से अरदास कर रहे हैं वो तो आप बोलते नहीं। यहां कहां आ गई उस बात का? यहां तो एक लांगा है चार किलोमीटर का, जो दूसरा देश है वो कह रहा हम खोलने को तैयार है, हमने बना दिया, आप आइए बात कीजिए। तो इसमें गुगलियां कहां से आ गई? ये गुगलियां ही तो काम खराब कर रही हैं, बातों के बाण।
तो ये तो वहां के लोग कर रहे हैं ना, हम थोड़ी कर रहे हैं।
भैया मैं कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं ना वहां के ना यहां के, चंद लोग आग लगाते हैं बस।
हम्म।
ये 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 वो मसला नहीं है।
यानी आप मानते हैं ना कि वहां के कुछ ऐसे लोग हैं जो कि आग आग लगा रहे हैं।
मैं कह रहा हूं, मैं बिल्कुल नहीं मानता। मोहतरमा, मुझे मनवाने की कोशिश ही मत कीजिएगा, क्योंकि मैं मानूंगा नहीं। जो बात मानने वाली नहीं मैं मानता नहीं। मैं एक चीज मानता हूं कि जब चौदह करोड़ लोगों का भला हो, सरकारों का फर्ज होता है, वहां सरकारों का अहंकार अहम नहीं होना चाहिए। इस चीज को खत्म करने के लिए उन्हें अपने आप को छोटा महसूस नहीं करना चाहिए। अगर उनको विश्वास ही नहीं, देखिए रिश्ता क्या होता है, किसी से भी रिश्ता क्या होता है, विश्वास। कोई भी रिश्ता,
लेकिन कैसे कैसे विश्वास करें सीमा पार से हर दिन जिस तरह की खबरें आप भी आप भी सुन रहे हैं ना।
तो फिर तो फिर तो फिर तो फिर मैं, नहीं, आप, आप मुझे एक बात बताइए, तो फिर आप ये कहिए हमें विश्वास नहीं, हम नहीं करेंगे, आप वो भी नहीं कहते, कह दो।
नहीं, आप आप इसके जी हम्म, क्योंकि हम हम इतने क्योंकि हम इतने इमोशन, हम चाहते हैं कि हमारे लोग जो है वहां जाएं।
अरे हम क्या बात, हम में, अरे आप हम में आप हम हम में तेरह करोड़ लोग हैं, हम में तेरह करोड़ लोग हैं जो कहते हैं कि ये लांगा खुलना चाहिए और इसमें विघ्न बाधा मत डालो।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, और भारत सरकार भी उसके साथ है।
भैया अगर सरकार साथ में है,
लेकिन आप ये बताइए कि सामने से गोलियां बरसानी बंद ना हो और जिस तरह से सीमा पार से हर दूसरे दिन ऐसी खबर आती है, उस पर आप क्या कहेंगे?
मेरी एक बात समझिए, एक बात मैं कहता हूं, एक बात समझ लो, सत्तर साल से ये हो रहा है, किसने रोक दिया?
जी
मुझे एक बात बताओ ना। ਡੁੱਲਾ ਕੀੜੀਆਂ ਦਾ ਸੌ ਮਣ ਆਟਾ, ਮਾਵਾਂ ਦੇ ਇੰਨੇ ਪੁੱਤ ਡਿੱਗ ਪਏ। समझिए आप पंजाबी में कि कीड़ियों का जितना सौ मन आटा गिरा ना, उतने माओ के बेटे गिर गए। ਮਾਵਾਂ ਪੈਂਦਾ ਮਾਵਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਦੋਨੋਂ ਪਾਸੋਂ ਘਾਟਾ, ये पंजाब के लोग कहते हैं, ਪੈਂਦਾ ਮਾਵਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਦੋਨੋਂ ਪਾਸੋਂ ਘਾਟਾ, कि मां को तो दोनों तरफ घाटा पड़ता है, हारे या कोई जंग जीत जाए।
बिल्कुल,
क्या हो गया इससे? उनके नहीं मरे, हमारे नहीं मरे? क्या ये खून खराबा सोल्यूशन है? बंद कर दो ये सारे डिप्लोमेसी, बंद कर दो ये मिठाइयां देनी। मुझे बताओ, क्या उनके नहीं गिरते, क्या हमारे नहीं गिरते? ये पॉलिटिशियन ये नहीं कहता कि वहां कोई पॉलिटिशियन नहीं मरा, समझे, वहां कोई पॉलिटिशियन नहीं मरा। अगर आप दूसरे देशों को देखें, बॉर्डर खुले हैं, ऑस्ट्रिया को देखें, बाकी जगहों से देखें, तो अमन अमान से ही प्रोग्रेस होती है। अमन अमान से फौजियों की जान की रक्षा होती है। ये फौज, एक मिनट सुन लो, अब तब सुन लो, हर फौजी, जय जवान जय किसान, और हर किसान सिद्धू की पगड़ी है।
लेकिन एक माहौल तो बने। जी
एक बात आप समझ लेना, ये कैसे दूर होगा? ये अमन अमान से दूर होगा। इस ये लांघा वो रास्ता है, वो अमन अमान का रास्ता है जो बॉर्डर भी खुलवा सकता है, तिजारत भी शुरू करवा सकता है, पीपल टू पीपल कांटेक्ट भी करवा सकता है। एक आवाज को मानोगे, 14 करोड़ को नहीं मानोगे, और जो अमन अमान चाहते हैं, जो पीस चाहते हैं, उनको नहीं मानोगे, रवैया बदला हुआ सामने नहीं मानोगे। कभी किसी ने पहले 71 साल में किया है? ये बाबा नानक ने अगर मेहर की है, कोई सामने वाला वो कर रहा है, तो फिर भाई इसके बीच में ईगो कैसी? कोई छोटा नहीं होगा, कोई छोटा नहीं होगा।
चलिए, बहुत अच्छा इनिशिएटिव आपकी तरफ से, लेकिन क्या जी।
आगे बढ़िए। मेरी तरफ से नहीं, ये इकहत-, ये 14 करोड़ लोगों के जो नानक नाम लेवा है, उनकी दुआ, उनकी अरदास की तरफ से।